ये मुद्दा वो है नहीं जो लग रहा है देखने में ये मुद्दा वो है कि हिंदुस्तान को दारूल इसलाम बनाने की फिलोसफी उस समय निकले मैं आपको पताता हूँ कि जिना और मौंट बिटन के बीच में क्या कम्मुनिकेशन हुआ जब आप ट्रांसफर अप पावर क के डॉकुमेंट में जिना और मौंट बिटन के कम्मुनिकेशन है जिना कह रहा है कि हिंदुस्तान मुसल्मानों से तुमने अंग्रेजों ने लिया था और मुसल्मानों को वापस क्यों नहीं करो गए ये जिना की पॉलिसी है इसलिए हम को यहां का राश्टर धाशिगोश लड़ रही थी पूरी उस समय की कॉंग्रेस लीटर्शिप मैं देश की लीटर्शिप कॉंग्रेस आज की कॉंग्रेस उसको अंदोलन में तो अब जिना को कैसे साता ट्रांस पर हो जेग क्योंगरेस भारी है तो जिना ने एक प्रस्ताव दिया कि हमको एक छोटी सी जगए हिंदुस्तान के अंदर दे दो जहां से मैं दारूल इसलाम बना लूँगा उस पॉलिसी के तहर्थ हिंदुस्तान में इसका बटवारा हुआ पाकिस्तान दिया पाकिस्तान ने कॉंसिस्टेंटली अपनी पॉलिसी जो शुरू की वो डे वन से यही थी की हिंदुस्तान को कैसे दारूल इसलाम बनाना और इसी पॉलिसी के तहर्थ नहरू उनके चक्कर में आ गए और नहरू और लियाकतली समझाता हो गया उस समझाते में हिंदुस्तान में मुसल्मान रोग दिये गए और पाकिस्तान में हिंदू रोग दिये है उनको मालूम था हिंदूं को तो हम वैसी निप्टा लेंगे लेंगे यहां जो मुसल्मान हम रोग देंगे यह मुसल्मान किसी ने किसी करण के नहरू के मरने के बाद जब शास्त्री जी सत्ता में बैठे तो शास्त्री जी के खलाफ अपने आप उन्होंने यूद कर दिया बिना किसी कारण के क्योंकि उनको एक कॉंसिस्टेंट पॉलिसी के हिंदुस्तान पर कबजा कैसे करना इसको दरूल-इसलाम कैसे बनाना अब इस दरूल-इसलाम बनाने की पॉलिसी में ही उन्होंने वो करगिल का सफशलंद रचा उसके बाद फिर उन्होंने इंडिरेक्ट टेर्रिज्म भेजा और टेरिज्म भारत में फ्हला फिर वहां से उन्होंने बाया दुबई रूट बाया और खमाम तरह के रूटों से हिंदुस्तान में मुस्लिम पॉपलेशन कैसे बढ़ाई जाए इसकी विवस्ता और हिंदुस्तान के मुसलमान को कैसे बरगलाया जाए और इसलाम के नाम पर हिंदुस्तान में कैसे डिस्टर्वेंस किया जाए इसके लिए उन्होंने भरसक वहां से प्रयास करना शुरू क हिंदुस्तान में पॉपुलेशन कैसे बढ़े इसके लिए वहां से इस्लामिक स्कॉलर्स बेजे जिन्होंने भारत में आकर कहा यह तो अल्ला की देन है और और पॉपुलेशन तो अल्ला देते हैं यह वही दे रहें वही खिलाएंगे यह सब दुनिया बर की बाती इस पॉल को कंट्रोल करने के लिए कुछ काम करना शुरू किया लोग कहते हैं कि आपने यह 370 2019 के बाद क्यों हटाया आपने टिपल तलाक 2019 के बाद क्यों हटाया आपने यह दुनिया बर की बात हैं सोच कर देखे कि सरकार उस समय कैसे बैक्राउंड बना रही थी कैसे वह कंट्री से पैसा आ रहा था जो पाकिस्तान से फेस करेंसी आ रही थी जो हिंदोस्तान में करेंसी लाकर दुनिया बर का खेल खेला जा रहा था वो सारा पैसा कूड़ा हो गया और कूड़े का मतलब यह हो गया कि वो लोग जो पाकिस्तान सपोर्टेट थे बिना किसी रिट चल रहा है लेकिन अगर पैसा होता तो क्या होता दूसरी दूसरी उनकी बात जो जो वो करना चाहते कि हंदुस्तान में पॉपुलेशन बढ़ाएंगे दारोल इसलाम बनाएंगे घजबाय हिंद लाएंगे यह सारी बातें जो उनकी दिमाग में थी उन सपर 2014 के बाद रोग करके लगने शुरू होगी क्योंकि क्यों उन्होंने का सब लीगल सिस्टेम में यागे नोट भी लीगल सिस्टेम में वेपार भी BattleB थी 2014 की सरकार के बाद उसने इन पर सब पर दीदी एक करके वैन लगाना शुरू कर दिया और नतीजा ये निकला कि अब जो दारूल इसलाम दिमाग में चड़ा था ना कि इसको दारूल इसलाम बनाना है वो तो अब इंपलिमेंटी नहीं हो सकता क्यों क्योंकि फाइनल सेज पर उन्होंने यह और कहा दिया कि हम इंदोस्तान में एक पॉपलेशन रिजिस्टर बनाएंगे सबका डेटा मेंटेन करेंगे अब यह जो पाकिस्तान मंगला देश और दुनिया भर से मसल्मान लाया गया था किसी ने किसी साधन से यहां पर रखा गया था उसने यहां शा हो रहा है जो भी हिंदोस्तान के अंदर विरोध हो रहा है उसका में कारण है कि आज अगर सरकार पीछे ना हटी तो हमारे जो दारूल इसलाम दिबाग में बैठा हुआ है उसकी पॉलिसी एक एक करके सब फेल हो जाएगी और अब दारूल इसलाम बनाने की जो फिलोसोपी कर देंगे हर कालोनी का एक सर्टिवेट बना देंगे हर वेक्तिका एक आईडी बना देंगे तो फिर भवेश में जो भारत को आप इसलामी कंट्री बनाना चाहते थे वो इसलामी कंट्री भारत अब कैसे बनेगा क्योंकि इसलामी कंट्री नहीं बन सकता इसलिए आज इसक दस वर्ष केवल और रोक जाईए आज के population के जो data हैं वो ये कह रहे हैं कि अगले 10 वर्ष के बाद हिंदुस्तान में 50-50% population होगी हरवड की research हैं जिसमें उन्हों ने का हिंदुस्तान को अब कोई रोक नहीं सकता कि वो Islamic country ना बने क्यूं क्यूंकि इस तरह का जाल बिट चुक सकता है इसलिए आज की सरकार अगर उस पर सब पर कंट्रोल लगा रही है जैसे वो कह रहे हैं कि हम population register बनाएंगे वो कहते हैं इन्होंने कंटक काटने शुरू कर दिये 371 से मोट था भारत वर्ष में टेरिश्म फैलाने का 378 भारत में टिपल तलाक के माध्यम से और भारत म जो निकहा है वो हिंदू को निकहा करके हिंदू को लाओ पर एक तलाक दे दो और उनको छोड़ दो फिर दूसरी जो जिन की साधमर नहीं होती उन्से शाधिया करवा दो उन से बच्चे पैदा करो बाद में महिला मरी जाएगी बच्चे इसलामिक हो जाएंगे ये सारी policy पर धीरे धीरे करके वो वहन लगता जा रहा है अब आप ट्रिपल कलाग नहीं दे सकते अमन भर गया है या लड़की ने बिरोत कर दिया मुगतमा लिखवा देगी तो अब हम चौती साधी कैसे करेंगे और आगे का साधी का प्रोग्राम कैसे चलेगा और लड़किया बरगल है आप तो पंचर की दुखान खोले हुए थे आपके पास ही पांच भीगे कार हाइवे के किनारे कैसे आ गया यह पॉलिसी के तहती हिंदुस्तान के सारे के सारे हाइवेस पर मुस्ली सेविंटी परसंट मुसल्मानों ने परचेस करके रखा है विद्दा सपोर्ट पाकिस और अब उन पर कुशन मार्क लगने वाला है तो आप जो सतर साल से बनाए बैठे थे कि हमें इसको मुस्लिम साशन लाना है हमें इसलामिक साशन लाना है वो धीरे-धीरे करके मिथक तूटेगा तो विरोध होना स्वाभाविक है इसलिए आज की सरकार का विरोध इस बात क को ही हम चर्मरा देंगे और जिस दिन वो प्लेटफॉर्म गिर जाएगा उस दिन हिंदुस्तान को दार विलसलाम बनाने से कोई रोक नहीं पाएगा बाकी पॉपलेशन थोड़ी सी बचेगी जैसे पाकिस्तान में 23% बचे थे कहीं 27% बचे थे बाकी उसा कतम हो गए ना द पीट के बराबर कर दिया और काश्मीर घटी खाली करवा दी हिंदुस्तान भी ऐसी ही पॉलिसी के तहत करने की तयारी है बंगाल आप आज का देख लीजे बंगाल में प्रेटफॉर्म पर लोग बैठे हुएं ट्रेनर नी चलने दे रहें असम की हालत कुछ जगों की देख चुके हैं केरला की हालत देख लीजे दिल्ली की हालत देख लीजे कि दिल्ली में कोई काम नहीं होने दे रहें पुलिस की गाड़ियां नहीं निकलने दे रहें सामान अदमी का जन सहलाब नहीं निकलने दे रहें सामान कृतिविदियां नहीं होने दे रहें ये पॉ भवेश्ट का भारत आज न बना इस सरकार के दौरा, तो हिंदुस्तान समाप तो चुका है, जिन्ना की पॉलिशी जिसके तहफ उसने पाकिस्तान लिया था, और जो उसने कहा था, एक छोटे से कुन्वे को कोने को लेकर हम इंदुस्तान को पाकिस्तान बना लेंगे इंदुस्तान पर साशन ले आएंगे वो होचरतार्त होता दिखाई दे रहा है अगर आज सरकार को सपोर्ट न हुआ और आज सरकार न रुप ने काम किया, आज अगर दूसरा रास्ता बचेगा नहीं और अभी ही नहीं बचा है आपके पास भविष्य में कोई रास्ता बच नहीं सकता जब तक आप फॉज़े नहीं लगाएंगे काश्मीर को आपने कंट्रोल किया कि वहाँ पर आपने पर मिलिटरी फोर्स बेच कर आपने undoubted गोली बिना किसी बेदबाओ के गोली चलने का आदेश दे दिया है कि अगर कोई भी गरबर करें उसको जीरी गोली मारो उसे पूझने की जरुद नहीं वो अगर आपने आज हिंदुस्तान में ना किया तो हिंदुस्तान 2040 में समाप्त हो चुका है वर्ल्ड के किसी भी फोर्म के रिपोर्ट ठाकर देख लिए सब यह ही कह रही है इसलिए यह पॉलिसी है इस पॉलिसी को ध्यान में रखिए कि वो क्या करना चाहते है यह कोई विरोधिरोध जो आप कहते हैं झाल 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 झाल